दुनिया में विभिन्न प्रकार के सिंह होते हैं। निम्नलिखित हैं वे। अफ्रीकी सिंह, आशियाई सिंह, अमेरिकी सिंह, एशियाई सिंह, बारबेरी सिंह, माउंटेन सिंह, कांगा सिंह, एथियोपियाई सिंह, कत्तुआ सिंह, सेनेगल सिंह, काफीरी सिंह, मोजाम्बिकन मैंडा, सुमात्राई सिंह, मलयन सिंह, सिंह फिशर, सफेद सिंह, डेसर्ट सिंह, टांगाना सिंह, Cape lion, Balkan lion, Iberian lion, Arctic lion, Jaubert Singh, sub Sahara Singh, सड़क सिंह, कथाई सिंह, कुद्दू सिंह, जवाहरी सिंह, जुंगली सिंह, आंध्र सिंह, सासक सिंह, डार्विन सिंह, गोल्डन सिंह, हॉबार्ट सिंह, येरिश सिंह, कंबोडियाई सिंह, ग्रेट टिब्बर्ड सिंह, जवाहरी बाबर सिंह, वाकाना सिंह, सोमाली सिंह, जफाराबादी सिंह, केम्पल सिंह, तुर्की सिंह, वेस्ट बंगाल सिंह, बारवाला सिंह, बोर्नियो सिंह, कटाई सिंह, चीतवान सिंह, चिन्हाला सिंह, कोमोडो सिंह, कैलिफोर्निया सिंह, काजीरंगा सिंह, लॉकडाउन सिंह, लावन सिंह, लायनटेसोल्ट सिंह, लेसर मैंडा, मुस्तलान, म्यांमार सिंह, नागपुर सिंह, नेपाली सिंह, नाइजीरियाई सिंह, पाकिस्तानी सिंह, पर्सियन सिंह, बिंदरबान सिंह, राजस्थानी सिंह, रावण सिंह, रसायन सिंह, रुद्रपुरी सिंह, संतोरिनी सिंह, सीली सिंह, सोमनाथ सिंह, तिब्बती सिंह, तुर्कमेनिस्तान सिंह, उत्तर प्रदेशी सिंह, वेस्ट बंगाली सिंह, वेस्ट अफ्रीकन सिंह, व्हाइट लान, यमुनानगर सिंह, जयपुर सिंह। यह कुछ भारतीय और विदेशी सिंहों के नाम हैं। यह सिंहों की विविधता को दर्शाता है।
यह लिस्ट पूरी नहीं है और इसमें अन्य सिंहों के नाम भी शामिल हो सकते हैं। अगले दस सिंहों के नाम हैं। गुजराती सिंह, बंगाल का बाघ, अफ्रीकी सिंह, चीनी सिंह, ऑस्ट्रेलियाई सिंह, अमेरिकी सिंह, ब्रिटिश सिंह, कनाडाई सिंह, मेक्सिकन सिंह, न्यूजीलैंड सिंह। ये दुनिया भर के विभिन्न स्थानों से आते हैं। इसमें अन्य सिंहों के नाम भी हो सकते हैं जो इस सूची में शामिल नहीं हैं। अगले दस सिंहों के नाम हैं। इंडोनेशियाई सिंह, जावान सिंह, फिजी सिंह, फिलीपीन सिंह, सोलोमन द्वीप सिंह, टस्केगी सिंह, ट्रांसवाल सिंह, तंजानियाई सिंह, उगांडा सिंह, जिम्बाब्वे सिंह। ये सिंह अफ्रीका, एशिया, ओशनिया और अमेरिका में पाए जाते हैं। इसमें अन्य सिंहों के नाम भी शामिल हो सकते हैं। अगले दस सिंहों के नाम हैं। सूडानी सिंह, सूरीनाम सिंह, ताइवान सिंह, थाई सिंह, तुर्की सिंह, टर्कमेनिस्तान सिंह, यूक्रेनियाई सिंह, यूनानी सिंह, वेनेजुएला सिंह, वियतनामी सिंह। ये सिंह एशिया, यूरोप और अमेरिका में पाए जाते हैं। यह सूची पूरी नहीं है और इसमें अन्य सिंहों के नाम भी हो सकते हैं। सिंह बड़े तंदुरुस्त जानवर होते हैं जो कि बड़े आकार के होते हैं। ये दुनिया के अधिकांश हिस्सों में पाए जाते हैं। सिंह के विभिन्न प्रजातियों की विस्तृत सूची निम्नलिखित है। अफ्रीकी सिंह, आशियाई सिंह, अफगान सिंह, अमेरिकी सिंह, अरबियाई सिंह, ऑस्ट्रेलियाई सिंह, इंडोनेशियाई सिंह, ईरानी सिंह, चीनी सिंह, जिम्बाब्वे सिंह, थाई सिंह, तुर्की सिंह, न्यूजीलैंड सिंह, ब्रिटिश सिंह, बंगाल का बाघ, बारबेरी सिंह, बर्मी सिंह, ब्राजीली सिंह, बल्गारियाई सिंह, बुरुंडी सिंह, बुर्मी सिंह, भूटानी सिंह, फिजी सिंह, फिलीपीन सिंह, फ्रांसीसी सिंह, फ्रेंच सिंह, बाड़मेर सिंह, जावान सिंह, जर्मन सिंह, जॉर्डन सिंह, थाई सिंह, तंजानियाई सिंह, ताइवान सिंह, ताजिक सिंह, टस्केगी सिंह, ट्रांसवाल सिंह, टुवालू सिंह, टर्कमेनिस्तान सिंह, उगांडा, यमनी सिंह, रूसी सिंह, लेबनानी सिंह, वेस्ट अफ्रीकन सिंह, स्पेनिश सिंह, स्लोवेनियाई सिंह, साउथ अफ्रीकी सिंह, स्वीडिश सिंह, स्विस सिंह, सूडानी सिंह, सूरीनामी सिंह, सोमाली सिंह, सोलोमन द्वीप सिंह, हंगेरी सिंह, होंडुरास सिंह, हैवाई सिंह, इटालियन सिंह, इजरायली सिंह, इरिश सिंह, इंडोचाइना सिंह, इंडोमलायन सिंह। ये सभी प्रजातियाँ अलग अलग देशों में पाई जाती हैं। सिंह बड़े पक्षी और जानवरों पर हमला करते हैं और अपने परिवार के लिए जमीन और खाने के स्रोत को अधिकार करते हैं। ये एक शक्तिशाली जानवर होते हैं जिन्हें विभिन्न कला शिक्षा केंद्रों में सम्मान और आदर प्रदान किया जाता है। आवश्यकता अनुसार उन्हें विभिन्न देशों के विभिन्न नामों से भी जाना जाता है। उदाहरण के लिए अफ्रीकी सिंह को अफ्रीकी सफेद शेर, भारतीय सिंह को असियाटिक शेर और यमनी सिंह को प्रदक्षिणीय शेर कहा जाता है। बात करें तो सिंह दुनिया का सबसे शक्तिशाली जानवर होता है। सिंहों का वजन लगभग 550 पाउंड तक होता है और वे 10 फुट से भी ऊंचे हो सकते हैं। उनके दांत लगभग चार इंच लंबे होते हैं और उनके तलवे के निशान करीब पाँच इंच के होते हैं। सिंहों के अलावा दुनिया में अन्य भी बड़े जानवर होते हैं, जैसे कि टाइगर, जगुआर और लेपर्ड आदि। ये सभी जानवर अपनी अपनी विशेषताओं से विभिन्न होते हैं और उनका अलग अलग रहन सहन होता है। आमतौर पर सिंहों को जंगल में एक महत्वपूर्ण भूमिका मिलती है। वे अपने राज्य का बखूबी रखते हुए जंगल में शिकार करते हैं और अपनी सीमाओं की रक्षा करते हैं। ये अपने शिकार के बाद अक्सर शिकार को एक स्थान पर ले जाते हैं और उसे कई दिनों तक खाते रहते हैं।
अफ्रीकी सिंह अपने विशेष विशेषताओं के कारण अन्य सिंहों से थोड़े अलग होते हैं। उनके शरीर के बाल लंबे और गहरे होते हैं, जो उन्हें इस दुनिया के सबसे शानदार जानवरों में से एक बनाते हैं। अफ्रीकी सिंह अपनी बड़ी संख्या और शक्ति के कारण अफ्रीकी महाद्वीप का एक महत्वपूर्ण सिंहासनी जानवर हैं। भारतीय सिंह कुछ छोटे होते हैं और उनके बाल थोड़े पतले होते हैं। भारतीय सिंह की संख्या दुनिया भर में कम हो गई है और उन्हें अब विपणित करने की आवश्यकता होती है। उनकी संरक्षण आज एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गई है। यमनी सिंह को प्रदक्षिणीय सिंह भी कहा जाता है। ये सिंह यमन के पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं और उन्हें आमतौर पर अन्य सिंहों से थोड़ा छोटा माना जाता है। इनके शरीर के बाल लंबे और गहरे होते हैं, जो उन्हें एक खूबसूरत व्यक्तित्व देते हैं। अमेरिकी सिंह अपनी संख्या के कारण एक आवासीय सिंह होता है और उन्हें नेशनल पार्क में ही देखा जा सकता है। इनके बाल थोड़े पतले होते हैं और उनका रंग भूरा सफेद होता है। सिंहों के जीवन काल में विभिन्न चरण होते हैं। उनका वजन बचपन में कम होता है और जब वे वयस्क होते हैं तो उनका वजन लगभग 150 किलोग्राम हो जाता है। अफ्रीकी सिंहों की औसत जीवनकाल 10 से 14 वर्ष होती है, जबकि भारतीय सिंहों की औसत जीवनकाल 16 से 18 वर्ष होती है। सिंह जंगली जानवरों में से सबसे लोकप्रिय हैं और इनके संरक्षण के लिए विभिन्न एक्शन प्लान भी लागू किए जाते हैं। सिंहों के शिकार को बंद करने, उनके आवास क्षेत्रों को बचाने, संख्या को बढ़ाने और उनके जंगलों को संरक्षित करने जैसी अनेक व्यावसायिक और सामाजिक पहल चलाई जा रही हैं। सिंहों की रोचक बातें। सिंह दुनिया का सबसे बड़ा आदमी शिकारी होता है। उनकी ताकत इतनी होती है कि वे 200 किलोमीटर की रफ्तार से भी अधिक दौड़ सकते हैं। सिंह एक समाजी जानवर होते हैं और एक प्रजाति के सिंहों में देखा गया है कि वे अपने साथियों के साथ खुशी से खेलते हुए नहाते हुए भी दिखते हैं। सिंह दुनिया के कुछ देशों में धर्म का प्रतीक होता है, जैसे भारत में हिंदू धर्म में सिंह मांगलिक शुभकामनाओं का प्रतीक होता है।
एक समय था जब अंग्रेजों को लगता था कि भारत में सिंह खत्म हो जाएंगे, लेकिन इसके बाद से सिंहों की संख्या बढ़ी हुई है और अब भारत में दुनिया की सबसे बड़ी सिंह प्रजाति है। इन सभी रोचक तथ्यों के साथ साथ सिंह एक रोमांचकारी और उल्लासदायक जानवर हैं जो हमेशा से मनुष्यों के ध्यान को खींचते हैं। उनका महत्व भी उनकी रोमांचकारी स्वभाव से उभरता है। सिंहों को जंगल के राजा कहा जाता है और उनकी संरक्षण की जिम्मेदारी हम सभी को संभालनी चाहिए। धन्यवाद। आप लोगों को ये जानकारी किसी लगी ऐसे और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर आप भारत से हो तो नीचे जो लाल बटन है उसको दबाओ, फिर उसके साथ आप कुछ भी करो पर बटन दब जाना चाहिए। आप किस सिटी से हो comment और लाइक करो।